Hello अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो अभी सुबह का साढ़े आठ हो रहा है और अभी जाके मेरी एनर्जी ड्रिंक बन रही है। एक बार हम लोग पहले पी चुके थे क्योंकि दूध ना ज़्यादा नहीं था, बहुत थोड़ा सा ही दूध था, तो वो पानी वाली जो चाय होती है ना वही वाली पिए थे, तो मन एकदम अजीब सा हो रहा था। जब तक ना सुबह अपनी फेवरेट वाली जो चाय जिस तरह का पीते हैं वो ना मिले ना तब तक मज़ा नहीं आता है। तो ये दूध लेकर आए तो बस यहाँ पे चाय बना के और उसके बाद ये छत पर ही थे। छत पे ना इधर झाड़ू लगा रहे थे। वैसे ये आए थे टहलने के लिए, लेकिन जब देखे तो झाड़ू भी लगा रहे थे, तो अच्छा लग रहा था। तो और हम यहाँ पे चाय बना के लेकर आ चुके हैं और जैसे ही आके बैठे तभी ना आरिज नीचे से आवाज़ लगा रहा था, तो जिया नीचे सो रही थी, तो फिर उसको जगा के तो फिर वही दरवाज़ा खोली और दोनों बच्चे छत पर आ चुके हैं। हम लोग चाय भी पी चुके हैं और बस मेरा अपना काम है कि जब हम छत पे होते हैं ना तो सिर्फ पेड़ पौधों ये सबको दिखते रहते हैं कि सब ठीक ठाक हैं कि नहीं है, कुछ इधर उधर हो। तो रमज़ान की तैयारी शुरू हो चुकी है और जा रहे दो ठो सूट ना अपना सिलने के लिए देने के लिए ये सूट, क्योंकि वो जो सिलती है ना वो रमज़ान में नहीं सिलती हैं, क्योंकि रमज़ान में खुद ही इंसान के पास टाइम ही नहीं मिलता, तो इसीलिए वो अभी सबको सबका सूट वूट सिल रही हैं। तो घर में सबको ही दे चुका था, तो हमको पता चला तो हम सोचा हम भी दे दे, हम क्यों पीछे रहे, तो आप लोग को दिखाते हैं। ये वाला जो सूट है ना ये रखा हुआ था, आज से नहीं काफ़ी टाइम से रखा हुआ था, मुझे ना सही टेलर ही नहीं मिल रहे थे, तो इसीलिए तो वो जो बाजी हैं वो हम लोग की जान पहचान की भी हैं और हमको पता नहीं था कि वो भी सूट वूट सिलती हैं। तो चलिए दिखाते हैं कि क्या क्या सूट दे रहे हैं। तो एक ये वाला सूट दे रहे हैं, अगर आप लोग को याद होगा तो साल भर पहले ना जब रेशमा के यहाँ गए थे तो वहाँ से ये सूट खरीदे थे और सूती ही है और ये नाप के लिए दे रहे हैं। और ये वाला जो सूट है ना ये बाजी कहीं गई थी, बड़ी वाली बाजी, तो वो लेकर आई थी, तो वो भी पड़ा हुआ था। सोच रहे थे कि हाँ ये बहुत ही खूबसूरत और ना इतना सॉफ्ट है, इतना सॉफ्ट है ना कि इसका तो बहुत ही अच्छा दम गर्मी में आराम देने वाला सूट है। तो रखे थे कि हाँ कभी अगर कोई अच्छा टेलर मिल गया तो उसको दे देंगे, तो बाजी के पास भेज देते हैं। और पहली बार उनके उनके यहाँ सिलवा रहे हैं। अब देखना ये कि कैसा सिल के आता है, और अगर अच्छा सिल के देंगी ना तो फिर जिया का भी एक दो तो है वो भी देना है। और मेरा जो ईद उद का रहेगा तो अगर ऐसा होगा तो फिर इन्हीं के पास बार बार जाएगा। तो चलिए दे देते हैं। एक ये सूट जिया निकाली थी, जिया अपने लिए, लेकिन जिया ना अपना अभी नहीं दे रही है। <laughs> बोल रही है पहले जब आपका सिल के आ जाएगा ना उसके बाद फिर हम अपना देंगे। तो चलिए अभी घर का कोई भी काम नहीं स्टार्ट हुआ है और आज मौसम भी ना अजीब सा किया है, बहुत ठंडा ठंडा सा हवा चल रहा है और ना जुबैर लोग गांव गए ना तो वहाँ पे ना पानी बरस रहा है, तो यहाँ पे भी कुछ ना कुछ आसार है क्योंकि बादल हो गया। और आज हमको ना पर्दा गद्दा उद्दा सब कुछ धूप में डालना था, पर्दा धोना था क्योंकि सुबरात है, अब टाइम ही नहीं है सुबरात में। और हमारे पास वो इतना सारा पर्दा वर्दा है तो हम सोचे थे कि एक एक दिन ना एक एक रूम का करेंगे, लेकिन आज मौसम ऐसा कर रहा है कि कुछ समझ में नहीं आ रहा कि क्या करें। तो हम सोचे कि पहले चले आप लोगों को दिखा दें, नहीं तो फिर आ ही जाएगा ना तो लेके चला जाएगा तो हम दिखा भी नहीं पाते। तो ये तो आरिज ना सूट लेके और चला गया था और उसके बाद ना वो वाला जो सूट था वो हम चेंज कर लिए क्योंकि वो वाले सूट में ना हमसे काम ही नहीं हो पाता है, वो जैसे कि काफ़ी हैवी हो जाता है ना, और उसका जो प्लाजो है वो भी तो काम में ना पता नहीं क्यों मुझे ना ऐसा लगता है कि बंद बंद से गए हैं, वो जो फ्रीडम होता है ना वो फ्रीडम ही नहीं मिल पाता है। तो ये वाली जो सूट है ये हम उस दिन शाम को ही पहने थे और इसको धोना ही था तो हम सोचे लाओ चेंज करके पहन लेते हैं, और बहुत ही प्यारा सूट है, पहनने के बाद भी ना कंफर्टेबल एकदम था। और फिर उसके बाद हम आ चुके हैं आलू का पराठा बनाने के लिए। तो आलू को घिस चुके हैं, उसमें महीन प्याज डाल दिए, हरा धनिया डाल दिए, थोड़ी सी हरी मिर्च डाल दिए, लाल मिर्च, जीरा भुना वो भी डाल दिए और थोड़ा सा काला नमक ऐड किए थे और नॉर्मल वाला जो नमक है ना वो भी इसमें ऐड कर दिए थे। तो ऐसे कभी आलू का पराठा बना के देखिए बहुत अच्छा लगता है। अगर आप जीरा और काला नमक स्किप करना चाहते हो तो स्किप कर दीजिए, उसकी जगह ना आप चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं। वैसे अगर नहीं डालेंगे तो भी ऐसा नहीं है कि बुरा लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है। कभी-कभी सादा सादा ना मज़ा आता है। तो यहाँ पे जो मेरी स्टफिंग है वो भी आलू के पराठे की तैयार हो चुकी, आटा भी सान चुके हैं। लेकिन अभी यहाँ पे प्लेन रोटी बना रहे हैं जिया के लिए, क्योंकि जिया को आलू का पराठा पसंद नहीं है। चाहे आप स्टफिंग में कुछ भी कर लीजिए, जो भी कर लीजिए, लेकिन जिया को आलू का पराठा नहीं पसंद तो नहीं पसंद होता है। देखिए हर किसी को हर चीज़ पसंद नहीं आता है और जिया को तो ये खास, बाकी तो कुछ अगर ऐसा बनाइए ना तो आप जिया को खिला सकते हैं, वो एक रोटी भी मन से ही लेकिन खा लेगी। लेकिन ये आलू का पराठा ही ऐसा है कि जिसको ना ये हाथ तक नहीं लगाती है, इसको पहले ही बोल देती है नहीं हमें नहीं खाना। तो उसके लिए दो रोटी बना दिए हैं तो वो दूध रोटी खाएगी। और यहाँ पे जीसू का कॉल आ गया, सुबह हो गई, जीसू का कॉल आना शुरू हो गया, तो उससे थोड़ी देर बात बात किए। और यहाँ पे ना हम आलू का पराठा बनाना स्टार्ट कर दिए, क्योंकि इनको भी ना बाहर जाना है किसी काम से।
तो ये ना आवाज़ लगा ही रहे थे कि हाँ कब नाश्ता दे रही हो, कब नाश्ता दे। देखिए कोई भी चीज़ बनाइए ना तो मेहनत के साथ साथ टाइम भी लगता है, तो आपको टाइम देना पड़ता है। अब आलू सुबह उबालिए, फिर काटिए, फिर बनाइए, तो टाइम तो लगता ही है। लेकिन इन लोग को ऐसा लगता है ना कि बस झट दिना गए, झट दिना बना के और लेकर आ गए। तो बस यहाँ पे नाश्ता वास्ता सब लोग कर चुके हैं और जिया चली गई है ट्यूशन और उसके बाद मेरा काम शुरू हो गया। तो बाहर मौसम चाहे कुछ भी हो, लेकिन हम जैसे हल्की फुल्की सी धूप निकल चुकी थी तो हम सोचे ना कि बस मौसम खुल चुका है और अब जैसा भी मौसम होगा चलो अपना काम स्टार्ट कर देते हैं, वॉशिंग मशीन निकाल देते हैं। अगर अच्छा मौसम रहा तब तो सूख जाएगा और नहीं रहा तो कल सूखेगा। एक बार अगर धुल जाता है ना तो फिर तो सूख ही जाता है। तो यहाँ पे पर्दा वर्दा सब निकालना शुरू कर दिए, जबकि ये पर्दा ना अभी कुछ मेरे ख्याल से एक ही डेढ़ महीना हुआ होगा, एक डेढ़ महीना मेरे लिए कम <laughs> डार्क कलर का पर्दा है ना, इसलिए उतना गंदा नहीं पता चला था। तो अभी एक डेढ़ महीना भी नहीं हुआ होगा। तो अभी हम इसको चेंज किए थे, लेकिन इसको फिर से चेंज करेंगे क्योंकि ना इसे क्या डार्क डार्क सा ना बड़ा अजीब सा लगता है और अंधेरा अंधेरा सा लगता है और रूम भी ना छोटा लगता है। मुझे लाइट कलर के पर्दे ज़्यादा पसंद है, लेकिन पहले हम लोगों की मजबूरी थी जो डार्क कलर लेना पड़ता था, क्योंकि हम लोग पहले जहाँ पे थे ना तो वहाँ पे डस्ट बहुत ज़्यादा था, तो लाइट कलर की चादर, पर्दे ये सब तो टिकते ही नहीं थे। आप हफ्ते भर तो बहुत दूर की बात है, आपके चार पाँच दिन में ही आपके पर्दे ना एकदम काले हो जा रहे थे। तो इसीलिए हम लोगों को ना डार्क डार्क लेना पड़ता था। तो निकाल दिए हैं पर्दे वहाँ के और हॉल के भी पर्दे वर्दे निकाल देते हैं। जब धो ही रहे तो सब इकट्ठे धो लेते हैं। और ये सब चीज़ क्या होता है ना, जब ना कोई फेस्टिवल होता है तो एक अंदर से खुशी होती है कि ये चीज़ क्लीन कर दे, ये चीज़ क्लीन कर दे, और एक ना अलग सी एनर्जी मिलती है। और अपना घर सजाने, साफ़ सुथरा करने का बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और साथ ही साथ में ये क्यों भूल जा रहे हैं कि रमज़ान आने वाला है, तो जैसे कि दोनों काम एक साथ हो जाएगा। रमज़ान में उतना क्लीनिंग नहीं हो पाता है, तो अभी से पूरा साफ़ हो जाएगा ना, तो शुभरात के टाइम तो पूरा एकदम मस्त रमज़ान भर का टेंशन फ्री हो जाएगा। ये है। तो जब सब जगह का पर्दा निकाल रहे थे तो हम सोचे लाओ जीसू के भी रूम का पर्दा निकाल देते हैं। और ये वाला पर्दा ना आप यकीन नहीं <laughs> मानेंगे, जब से आ, लगा है ना तब से मेरे ख्याल से एक बार ही हम निकाल के इसे धोए थे। और निकालने में ना इतना ज़्यादा मुझे अस्कत लगता है, क्योंकि जो झालर है, ये जो प्लांट है, पहले ये सबको निकालो फिर पर्दा निकालो, तो बड़ा झमेला झमेला सा मुझे लगता है। तो बाकी जो सारा पर्दा है वो तो बीच बीच में साफ़ हो जाता है, लेकिन ये जीसू के रूम का ना पर्दा जल्दी नहीं निकलता है, तो वो भी निकल चुका है। तो यहाँ हॉल में आ चुके थे, यहाँ का भी पर्दा निकाल देते हैं।
और ये जो हॉल में ना, ये वाला नहीं, जो इधर वाला जो हॉल वाला पर्दा था ना, ये सारा पर्दा धो धो के रखना है, क्योंकि अब ये इस घर में नहीं लगेगा। अब किस घर में लगेगा लगेगा आप लोग को पूरा क्लियर बताएंगे, <laughs> इसलिए ना हम आधा अधूरा बता नहीं रहे थे, लेकिन ये पर्दा धो के ना रखना है जहाँ शिफ्ट होंगी वहाँ के लिए, ठीक है। तो एक बहाने से ये भी निकल जाएगा और धुल के ना रखा भी जाएगा। लाइट चली गई है तो पर्दा यहाँ का भी निकाल चुके हैं और अब चलते हैं इधर जो है ना, इधर का भी पर्दा निकाल देते हैं। वैसे ये पर्दा ना हम लोग शायद फ्लिपकार्ट से लिए थे और ज़्यादा महंगा भी नहीं था, और उस समय हम लोग फोर्टीन की फिफ्टीन पर्दा एक साथ मंगाए थे, पूरे घर के लिए ही मंगाए थे, यहाँ के लिए नहीं, जहाँ हम लोग पहले रहते थे वहाँ के लिए। तो उस समय मुझे ऐसा लगा था कि क्वालिटी इसकी शायद अच्छी नहीं है, कुछ दिन बाद ये फट जाएगा, लेकिन अभी तक ये नहीं फटा और धोने के बाद ना एकदम नया नया लगता है। बस मुझे थोड़ा सा इसका प्रिंट ना भरा भरा सा लगता है। तो उधर वॉशिंग मशीन ऑन कर चुके हैं और अब आ गए हैं खाना बनाने की तैयारी करने, क्योंकि खाना भी टाइम से चाहिए, क्योंकि अभी इनकी इवनिंग की शिफ्ट चल रही है, तो सब चीज़ ना टाइम टू टाइम होना चाहिए, क्योंकि ये रेस्ट भी करते हैं। तो आज मैं बनाने वाली हूँ कढ़ी। तो लहसुन, जीरा, गोल मिर्च और प्याज और हरी मिर्च ये सब था, जो कि इसको पेस्ट बना लेते हैं। और उसके बाद ना पूरा जो मसाला है उसको निकाल चुके हैं और इसी जार में ना चने की दाल पीस लेंगे। और जब मैं चने की दाल पीस रही थी ना, तो यकीन मानिए कि मुझे ना रमज़ान की याद आ रही है, क्योंकि रमज़ान आने वाला है और रमज़ान, पूरे रमज़ान हमारे यहाँ ना चने की दाल की ही पकौड़ी बनती है। और जैसे ही हम पकौड़ी छान रहे थे ना, आधी पकौड़ी तो गायब हो जा रही थी, सब लोग आ के ले लेके जा जा के खा रहे थे। तो एक रमज़ान की जो खुशी है ना, तो वो अलग लेवल पे होती है। और उस समय जैसे अभी जब स्टार्ट होता है ना, तो ऐसा लगता है हाँ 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 ये खाएंगे वो खाएंगे ये बनेगा, कितना अलग सा वो होता है ना। और सारा इंसान वक्त सिर्फ इतनी इबादत में लगा देता है कि इतना पढ़ना है, ये करना है, वो करना है। तो एक अलग सी खुशी होती है पूरे रमज़ान के। भाई कितनी किस्मत से मिलता है रमज़ान का, तो बरकत का महीना होता है। और यकीन मानिए तो हमारे घर में ना रमज़ान के ही टाइम में हर चीज़, हमारे यहाँ कार आई थी ना, तो वो भी रमज़ान के ही टाइम I थी। हम लोग यहाँ पे शिफ्ट हुए तो भी रमज़ान में मेरा ऑपरेशन हुआ था और ऑपरेशन के बाद हम आए थे घर और दस दिन बाद रमज़ान था, लेकिन वो भी उस साल है ना हम लोग एक भी रोज़ा नहीं रहे थे, कोई भी घर में रोज़ा नहीं था। मेरा तो ऑपरेशन हुआ था इसलिए, और घर वालों के लिए कोई बनाने वाला नहीं था कि सहरी इफ्तारी ये सब बनाने वाला कोई नहीं था, तो इसीलिए बच्चे उच्चे कोई भी रोज़ा नहीं था। तो वो साल ना थोड़ा सा मेरा रमज़ान का गया था, जो कि हमेशा याद रहता है कि वक्त वक्त की बात है, जब भी मिले तो इंसान को।
इबादत कर लीजिए, रोज़ा रह लीजिए, अल्लाह ताला को याद कर लीजिए, बाकी तो सब चीज़ है ही, तो बस वक्त वक्त की बात है। तो कभी जब ऐसे बात करते हैं ना आप लोगों के साथ तो मुझे याद आ जाता है, तो मैं वो भी अपनी अपनी जो फीलिंग्स है वो शेयर कर लेती हूँ। और कभी-कभी ख़तरनाक भी हो जाता है बहुत सारे लोग, क्योंकि मुझे ना अप, जैसे कि प्रॉपर वो जो वर्ड होता है ना मैं वो फिक्स नहीं कर पाती हूँ और उस बात का फिर गलत <laughs> मतलब निकल जाता है ये। तो यहाँ मेरी कढ़ी तैयार हो गई है और आज का व्लॉग भी यहीं पर एंड करेंगे। आई होप कि आप लोग को अच्छा लगा होगा। फिर मिलेंगे, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।